जकूरी इंडस्कियर लिमिटेड में इंटरनेशनल स्टेंडर्ड के एडहसिफ प्राड़क्स बनाने के लिए जम्बो रोल्स इंपोर्ट किया जाते हैं Raw Material Store में जंबो रोल्स और पैकिंग मटीरियल के साथ साथ पेपर कोर को भी स्टोर किया जाता है Raw Material Store से पेपर कोर और जंबो रोल्स रिवाइंडिंग सेक्शन में भेजे जाती हैं जहां बैक वक्त इंडस्ट्रियल और कमर्शल टेप्स तैयार की जाती हैं कमर्शल इस्तमाल होने वाली टेप्स में सबसे पहले पेपर कोर को कटिंग मशीन के जरीए रिकॉाइट साइज में काट कर रिवाइंडिंग मशीन में इंस्टॉल किया जाता है रिवाइंडिंग मशीन की एक साइट पर जंबो रोल लगाया जाता है मशीन जंबो रोल को ना सिर्फ आटोमेटिकली अन्वाइंड करती है बलके कटर बलेड की मदद से रिकॉाइट साइस के मताबिक काटती है और छोटे पेपर कोर्ट्स पर खास मिगदार तक रिवाइंड करती है घरों में ज्यादा तर इस्तमाल होने वाली स्कॉश टेप भी इसी तरस पर निस्बतन छोटी लेटिस्ट आटोमाटिक मशीन पर तयार की जाती है लेकिन इसमें खास किसम का प्लास्टिक कोर्ट इस्तमाल होता है इंडस्ट्रियल पाकेजिंग में इस्तमाल होने वाली मुक्तलिफ इक्साम की टेप्स चाहे वो सुपर गोल्ड हों, स्टेंडर्ड गोल्ड, मास्किंग टेप्स, क्लियर, ट्रांस्पेरंट या फिर टैन टेप्स हों सब एक ही तरीके से रिवाइंडिंग सेक्शन में तैयार की जाती है इस मरहल में रिवाइंडिंग मशीन पर रिकॉाइट टेप के जंबो रोल को अनवाइंड करने के बाद पेपर कोर पर खास मिकदार तक रिवाइंड करके लॉग्स तैयार किये जाती है इन लंबे लॉग्स को फिर कटिंग सेक्शन में भीजा जाता है कटिंग मशीन पर खास किसम का फर्मा लगा कर माहिर कारीगर क्लाइंट के रिकॉाइट साइज के मताबिक टेप्स को मुक्तलिफ साइज में काट कर पैकिंग सेक्शन में भीज देता है पैकिंग सेक्शन में टेप्स के बंडल्स बनाकर प्लास्टिक कवर चड़ाया जाता है और हीटर मशीन से गुजार कर रैप्ट बंडल्स को काटन्स में पैक कर दिया जाता है जकूरी इंडस्रियल लिमिटिड की प्रिंटिंग सेक्शन में कस्टमाइज इंडस्रियल पैकिंग टेप्स तयार की जाती है क्लाइन्ट के ब्रैंड लोगो डिजाइन के मताबिक प्रिंटिंग फर्मा तयार किया जाता है प्रिंटिंग सेक्शन में खास किसम की रिवाइंडिंग मशीन की मदद से ना सिरफ जंबो रोल को अनवाइंड किया जाता है बलके ब्लॉक प्रिंटिंग के अमल से क्लाइंट का लोगो डिजाइन टेप पर प्रिंट किया जाता है। नाजम ये है जकूरी इंडूस्रियल लिमिटेड का रॉब मटीरिल स्टोर या इसको इंवेंटरी स्टोर भी कहते हैं।